हेलो फ्रेंड्स गुड मॉरिंग आज हम NCRT क्लास 8 साइंस के 6 चाप्टर को स्टार्ट कर रहे हैं जिसका नाम है दहन और जुआला इसमें हम कैसे चीजे जलती हैं कौन सी चीजे जल्दी जलती हैं कौन सी लेट जलती हैं इसका क्या कारण है हम इसके बारे में यहाँ पे दे शीजे जाने में बहुत स्रह्य करण का उंपयोग की सारी गाडियों को चलाने में और भी घर में खाना व्राने के लिए अलग-अलग तरह के इनरा यूज कीया जाता है जैसे कि हम देखते हैं कि इनरान के रूप में गोबर लकडी कोईला कास जोएलो पैच्च्irs o • संपिर ये तर्फ तर्फ जित्क्त्राइक एंचर सीद्ट ये सब si चीजों का यूस्ट किया जाता है अ धै आगे हम देखते हैं कि सारे सीजु ज्लने में बहुत अंतर होता है ठीक है अगर हम देखते हैं कि मुमлте और हम कोले को लेते हैं तो मुमetin जलते हुए कोईला तो यहां पर देखते हैं कि जो मुंबत्ती जलती है वो बिलकुल दिखाई देती है वो ज्वाला के साथ जलती है लेकिन जो कोईला होता है वो ज्वाला के साथ नहीं जलती है उसमें लॉब पूरी तरह से जितना तेज मुंबत्ती में निकलती उतना कोईले में नहीं निकलता है ठीक है तो यह कुछ रासायनिक प्रक्रम होते हैं इसमें तो उसी के बारे में यहाँ पर हम देखेंगे सबसे पहले यहाँ पर बताये गया है दहन क्या है तो हमें क्लास 7 में देखा था मैंगनीशियम का दहन उसमें उश्मा और प्रकास दोनों निकल रहे थे तो इसी प्रकार यहाँ पर एक कोईले को टुकुडे को लिया गया है उसको किसी मुंबत्ती या फिर किसी बर्नर की ज्वाला से उसको जलाया जारा तो हम देखते हैं कि जो कास्ट कोईला होता है वो वायू यानि कि ऑक्सीजन के प्रेजन्स में जलता है और हम जानते हैं कि जो कास्ट कोईला होता है वो वायू में जलकर कारबन डायोकसाइड और उश्मा प्रकास देता है यहां पर मैंगनेशियम का दहन दिखाये गया है रासाइनिक प्रक्रम जिसमें पदात ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर उश्मा देता है दहन कहलाता है और जिस पदात का दहन होता है वो दाह कहलाता है यानि कि यहां पर हमें किसी भी चीज़ को जलाने के लिए ऑक्सीजन की बहुत जादा आवाश चकता है बिना ऑक्सीजन के कोई भी चीज़ जलेगी नहीं थीक है तो इस प्रकार इन पदार्थों को हम इनन कहते हैं और यह इननन जो होते हैं वो ठोस, रव या गैस किसी मे भी हो सकते हैं ठीक है और कभी कभी होता है किसी किसी दहर में हमें जौला के रूप में एक लौ प्राप्त होती है और किसी में नहीं प्राप्त होती है तो यहां पर जो Magnesian और कास्ट कोईला बताए गए हैं यहाँ पर यह दा है पदार्थ है ठीक है आगे हम देखते हैं कि कुछ यहाँ पर क्रिया कलाप कराए गए है ठीक है और इनमें देखा गया है यह कौन से दा है कौन से अदा है ठीक अब हम ऐसी परिस्थितियों को जानते हैं चिन में यह जो होते हैं चीजे जो जलती है ठीक है यहाँ पर क्रिया कलाप में हम देख रहे हैं कि एक मुम्बती जलाई गई है सबसे पहले ए पर देखते हैं मुम्बती जलाई गई है और उसके नीचे यहाँ पर दो लकड़ी के गुटके रखे उसके उपर एक ग्लास जार को रखा Всё नहीं गया है और उसको बिंब की रखा गया यहां पर क्छिजिन जाना बंद हो गया है यह अब नहीं जल रहे है वहीं पर तीसरे में भी क्या कर रहे है कि कि यहां पर ज्वाला नहीं गई और उसके इववर एक लकडी का एक प्लेट रख दिया गया है तो यहाँ पे भी हमें कोई भी चीज जलती हुई नहीं दिखाई दे रही है क्योंकि यहाँ पे बायू उपलब्द नहीं होती है हम आगे देखते हैं कि सूर्य में उश्मा और प्रकास नाभी की अविक्रियाओं द्वारा उत्पन्न होता है यह बहुत important question है कि नाभी की अविक्रियाओं द्वारा सूर्य में से उश्मा और प्रकास उत्पन्न होते है ठीक है आगे यहाँ पर बताया गया है कि जब किसी वेक्ति के वस्त्र में आग पकड़ लेता है तो उसको बुझाने के लिए हम कंबल का प्रयोग करते हैं यहां हम समझ सकते हैं कि जैसे कंबल का प्रयोग करते हैं तो क्या होता है कि वहां पर ऑक्सिजन जाना बंद हो जाती है और जो जवाला होती है वो भी बंद हो जाती है क्योंकि ऑक्सिजन मिलना बंद हो जाता है आगे हम देखते हैं कि जो मार्चस की तिली होती है क्या वो room temperature आए नहीं कि room में रखने पर क्या अपने आप जल उठती है हम कागर्स की टुकड़े उनको जलाने के लिए उनका प्रयोक करते है लकड़ी या कोईले को जलाने के लिए हम कागल से मिठी के तेल का उप्योग करते हैं ठीक है और जंगल में जो आग लगती है वो कैसे लगती है तो यहाँ पर दिखाए गया है तो यहाँ पर बताया गया अभी तक हमने जितने question की है कि माचेस की तीली रूम temperature पर नहीं जलती है हम किसी भी चीज को जलाने के लिए मिठी का तेल या माचेस की तीली का यूज करते है तो उसका एक definition है कि वो नियूंतन ताप जिस पर कोई पदार जलने लगता है उसका जलन ताप कहलाता है माचेस की डीप्या में जब जब उसको रगरते है तब जाकर वो जलता है एक नियूंतन ताप उसको चाहिए जहांपर वो जलने लगे ठीक है आगे हम देखते हैं कि माचिस के बारे में यहां बताया गया है तो यहां पर करीब 5000 से अधिक वर्षपूर प्राचीन मिश्र में गंधक में डूबोए गए चीर की लकडी के छोटे टुगडे माचिस की तरह उपियोग किये जाते थे उसके बाद करीब 200 वर्षपूर एंटीमनी, एंटीमनी ट्राइसलफाइट, पोटेशियम क्लोरेट और स्वेथ फॉस्पूरस का मिश्रर कुछ गोंध और स्टार्ज के साथ मिलाकर उची तलकडी से बनी माचिस की तिली जो है वो बनाई जाने लगी उसके बाद क्या होता है qi जब इनको एक खुर्दूरी सता पर रगडा जाता था तो जो स्वेत फॉस्पूरस थे वो प्रज्वले तोड़ते थे लेकिन बाद में जो स्वेत फॉस्पूरस थे वो वहां पे काम करने वाले जो लोग थे माकिस के उपियोग में उनके लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक सिद्धुवा उसके बाद क्या किया गया माचिस अब जो होते हैं अब के जो माचिस की तीलिया बनती है उनके सिरे पर केवल एंटिमनी थ्राइसलफाइट और पोटेशियम क्लोरेट लगा रहता है ठीक है रगणने वाली सतर पर चूड़ी काच फासफोरस लगया उसके झाल फासफोर स्पोर्स लगाते हैं डीक बहुति कम खतरनाक होता है तो इसलिए जब माचिस की तीलि को खुदी सता पर अगढ़ते हैं तो उसमों फासपोर त्यलिया करता है जिससे ऐन्टिमनी थ्रासिलफाइट का ज़हनद प्रारम हो जाता है त और जो potassium chloride होते हैं वो अभी क्रिया करके उश्मा उत्पन्ने कर रहे हैं और यहाँ पे जो लाल phosphorus है वो जो होते हैं जो इसको रगणने पर वो जलने लगते हैं ठीक है तो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि जो दाहे पदार्थ है यानि कि अभी तक दाहे पदार्थ हम देख रहे हैं माचेस की तीली, कोईला, मुंबत्ती यह सब जो दाहे पदार्थ है तब तक आगने पकर सकते हैं या जलने सकते हैं जब तक उसका ताप, उसके ज्वलन ताप से कम रहता है यानि कि अगर उसको एक लिमिट पे जलना है अगर वो उस लिमिट पे नहीं पहुत सा तक तक कोई जलता नहीं है ठीक है, आगे हम देखते हैं कि कि किसी भी चीज को भोजन को पकाने के लिए किसी चीज को तलने के लिए हम उसको क्या करते हैं जलते वे स्टोर पर रखते हैं खिक यह कमरे के ताब पर मिट्टी का घ्रिंकरते जिशन के अपने आप आप कर देटे हैं तो वहां आप पकड़ के तो आम यहां पर बता सकते हैं कि zwaran तक पहुप जाता इसे लिए वो सबहरते हैं और आगे यहां पर क्या किया गया है एक paper की kit बनाई गई है दो और एक में 50 समल पानी डाला गया और एक में नहीं दोनों को मुंबती से जलाया जा रहा है तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि यहाँ जो मुंबती से जो जुआला निकल रही है उसकी उश्मा को जल जो है वो ले ले रहा है और यहाँ पर कोई जल नहीं है ठीक है तो हम जब कप को गरम कर रहे हैं यानि पेपर की कप को तो कागस की कप में जो जल है वो उसको हम उबाल सकते हैं ठीक है तो कागस की कप को दी जाने वाली उश्मा चालन द्वारा जल में च जलता ने हैं जिन पदार्थों को जलता आफ बौहत कम होता है और जो ज्वाला के साथ सदुरतापूरवक आग पकडड़ लाते हैं यानी कि उनका की जवायन ताफ बहुती कम यानी कि बहुत ही हल्के टमपरेचर पर जलने लगते हैं जैसे कि पेट्रोल अल्कोहल आलपीजी ये सब जो होते हैं बहुत ही हलके टेंपरेचर पर तुरंत आग पकड़ लेते हैं इसलिए इनको जोलन शेल पदार्थ कहा जाता है आगे हम देख रहे हैं कि हम अगर कोई आग लग जाती है तो उस पर नियंतर कैसे पाते हैं ठीक है हम देखते हैं कि अगर कुछ आग पकड़ लेता है तो जो अगनी श्रमन सेवक होते हैं यानि फाइब ब्रिकेट जो होता है वो पानी फिक कर आग बुझाते हैं ठीक है जल जो होता है वो जलते हुए पदार्थों को ठंडा करता है जिससे उनके ताप उनके ज्वलन ताप से कम हो जाते हैं इसलिए कि फ्रिके वो पूरी तरह से व्को ठाउरना उनके घरने के बाद जिससे भायो कि आपील याग बंद वोनकि जाती है और आग बुझातीई क्योंकि हमें पहले से पता है कि किसी चीज को जलाने के लिए वायी की आवफ्चता है ठीक है तो हमें अब पता चल गया है कि किसी कहीं भी आग उत्पन करने के लिए हमें तीन चीजों की आवशक्ता होती है सबसे पहला इंदन दूसरा है वायू जिसमें ऑक्सिजन की अपुर्ती होती है और तीसरा है उश्मा यानि इंदन का ताप उसके ज्वलन ताप से अधिक करने के लिए ठीक है तो इन में से अगर ए अधिक आवशक्ताओं को हटा कर आग को नियंतित कर सकते हैं ठीक है और आग बुझाने वाले का जुकार वायू का प्रवा काटना या इंदन का ताप कम करना या दोनों होता है यानि कि उनको वायू का प्रवा बंद करना होता और इंदन का ताप भी कम करना होता है ठीक है हम इन इस्थितियों में इनन को नहीं हटा सकते हैं ठीक है जैसे कि यदि किसी भवन में आग लगी होती है तो संपूर भवन में इनन ही होता है तो या तो हम उसमें वायू का प्रवाग कम कर सकते हैं या फिर वहां के ताप को कम कर सकते हैं ठीक है यहाँ पे जब अगनी शाम विद्दुत उपकरण और पेट्रोल जल से हलके हैं यानि जल भारी तो जल नीचे चला जाएगा और पेट्रोल उपर आजाएगे तो उनके भी जलने का खत्रा रहता है तो यहाँ पर क्या करते हैं जो विद्दुत उपकरण और पेट्रोल जैसे जलन सिल पदार्थों में लगी आग के लिए कारबन डाइओकसाइड सबसे अच्छा अगनी शामक है यह हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट कुश्चन है यानि सी यो टू अगनी शामक है ऑक्सीजन से भारी होने के कारण सी यो टू आग को एक कंबल की तरह लपेट लेती है यानि सी यो टू उस जगह को पूरी एक चायो तब से घेल लेती है और इससे इनन और ऑक्सीजन के बीच संपक तूट जाता है और आग पर नियंतर पाया जाता है CO2 का आत्रिक लाप यह है कि यह विद्धू तुप करने हो कोई हानी भी नहीं पहुंच आता है आगे हम देखते हैं कि हमें आखे CO2 का जो आपूरती कहां से होती है तो सिलेंडर से छोड़े जाने पर जो हमें सिलेंडर होते हैं उस पर छोड़े जाने पर CO2 बहुत ही अधिक फ्यालती है और ठंडी हो जाती है अता यह ना केवल आख को चारो ओर से घेल लेती है बैलकि इनन के ताप को भी नीचे ले आती है इसलिए यह बहुत ही अति उत्तम अगनी शामक है CO2 को प्राप्त करने का दूसा भी तरीका है कि सोडियम बाई कार्बोर्ड यानि नास, CO3, पोड़ेशियम बाई कार्बोर्ड इन सारे पाउडर का भारी माता में छिड़काव करने पर भी कार्बन डेयोकसाइड गैस निकलती है जो आख को बुझा देती है अब हम देखते हैं दहन के प्रकार ठीक है हम देखते हैं कि जो माचिस की तीली या गैस लाइटर से जो जलते हैं वो अलग तरीके से जलते हैं ठीक है उनके जलने का जलना जो उनका देखा जाता है वो अलग अलग तरह के होते हैं किसी में नीली लौ होती है किसी में पीली कलर की होती है ठीक है तो हम पाते थे गयास जो है तीजी से जलने लगती है और उश्मा और प्रकास उत्पन्र करती है इस प्रकार का दहम promotes तीवर दहन पर quartz है ठीक है फ्लिजी जैसे कुछ पदा जो कमरें के ताप पर वायू में जल उड़ते हैं, हमने इसके बारे में अपने पिछले क्लासेस में बताया था कि फास्पोरस वायू में अभी क्रिया करते हैं, इसलिए वो बहुत तीजी से जलने लगते हैं, इसलिए उनको पानी में लखा जाता है, इस प्रकार का दहन जिसमें पदात बिना क किसी प्रत्यक्ष कारण के अचानक लप्टों के साथ जल उड़ता है, स्वता दहन कहलाते हैं, यानि अपने आप उनका जलना, जैसे कहेंगे कोईले के कारखानों में जो कोईले की धूल होते हैं, वो अपने आप उनमें कहीं बार आग लग जाते हैं, और इनसे बहुत जो होता है, नुकसान होता है, ठीक है, और जंगल में भी अपने आप आग का लगना, ठीक, आतिश बाजी में जो पठाके जलते हैं, उनमें एक आकस्मिक अभिक्रिया होती है, जिसमें उश्मा, प्रकाश और ध्वनी पैदा होती है, ठीक है, तो इस अभिक्रिया में इस फोट हो सकता है, आगे हम आगे यहाँ पर ज्वाला के बारे में बताए गया है, कि जो आग जो जलती है, वो किस तरह की होती है, किसमें ज्वाला पैदा होती है, किसमें नहीं होती है, ठीक है, तो यहाँ पर कुछ जो सारणी बता है, इसे मुंबती, मैगनेशियम का प जो ज्वाला का रंग है वो बिलकुल अलग है लाम्प का मुंबत्ती यहां पे अलग और यह बरनग इन सबकी जो ज्वाला है बिलकुल अलग है उसके रंग आगे ज्वाला की सनचना ठीक है अब ज्वाला की सनचना के बारे में बताए गया है यहां पे दहन के समय जो पदात जब नहीं देता है जब मुंबती की ज्वाला स्थिर हो तो जब उसकी ज्वाला बिल्कुल स्थिर होती है उसके दिब्ध छेतर में एक स्वच काँच के प्लेट या स्लाइट प्रविस्ट कराई जाती है ठीक है और करीब होड़ी देर तक उसको वहां पर पकड़ के रखने पर क्या पाया जाता है जो कांच की जो स्लाइड होती है उस पर एक गोल काला वलय बन गया होता है यह जोला के दिप्त छेत में उपसे बिना जले कार्बन करों के जमाव को दर्शाता है ठीक है एक पतले लंबे तार को लगबत 30 सेकंड तक जोला में पकड़कर यहाँ पर बाहर है वो रक्त तप्त यानि बिलकुर रेड होट हो जाता है हमें इससे यह पतल चलता है कि जोला का यह भाग बहुत ही जादा गर्म होता है सोनी और चांदी को पिखलाने के लिए सुनार जो होते हैं वो धातू की फूकनी से जोला के सबसे बाहरी भाग को वहाँ पर फ और पूर दहन का यहां पर जो सबसे आउटर में निकला है वो नीला भाग बीच में सबसे गर्म है और जो बिलकुल पीला है वो आंशिक दहन वाला मध्य भाग होता है ठीक है जहां से हमें कार्बन के जो कड़ प्राप्त हो रहे थे ठीक है यहां पर यह सबसे गर्म है जह इनन क्या है हम जो घरों में उर्जा उत्पन करने के लिए चीजों का या उद्ध्योगिक उप्योग में करते हैं उश्मा उत्पन करने के लिए जैसे लकडी, कास्ट कोईला पैट्रोल, मिट्टी के तेल आदी, यह सारी चीजे जो होती हैं ये इंधन कहलाती है और सबसे अच्छा इंधन वही होता है जो हमें आसानी से मिल सकता है सस्ता होगा और वायू में एक सामान इदर से सुगमता पूरवक जलता होगा और अधिक मात्रा में उश्मा जो है वो उत्पन करेगा और इसके जलने के उपरान कोई भी अब आंचनी पदार्थ है नहीं छोड़ता है ये सबसे अच्छे इंधन माने जाते है लेकिन ऐसा कोई भी इंधन नहीं है जिसे एक आदर्श इंधन माना जा सके आगे हम देखते हैं कि इंधन के मुल्यों में भी भिन्नता होते कुछ इंधन जोते अन इंधनों के अपिक्छा सस्ते होते हैं आगे है इंधन दक्षता ठीक है इंधन दक्षता में बताया गया है कि जैसे गोबर के उपले कोईले और अलपीजी को अगर हम जला कर एक रिटर पानी उस तीनों पे अलग-अलग उबालना चाहें ठीक है तो इसमें क्या होता है कि सबसे अच्छा कौन सा होगा तो किसी इंधन के एक किलो ग्राम के पूर दहन से प्राप्त उश्मा उर्जा की मात्रा उसका उश्मिय मान कहलाती है यह इंपॉर्टेंट है ठीक है तो इंधन के उश्मिय मान को कीलो जूल प्रती कीलो ग्राम मातक द्वारा दश आये जाता है यहां पे अलग-अलग इनन के अलग-अलग यहां पे उश्मी मान बताए गया है ठीक है यहां जैव गया है इसका सबसे अधिक यहां पर उश्मी मान बताए गया है ठीक है आगे हम देखते हैं इनन के दहन से हानी कारक उतपात प्राप्त होते हैं जैसे कि सबसे पहले हम अग दमा और स्वास रोग को उत्पन करते हैं इसलिए जो सर्दियों में जो लकडी का उपयोग घरों में और अध्यों में होता है तो यहां पे कोईले और एलपीजी जैसे इंधनों को अब यहां पे इसलिए ले लिया गया है क्योंकि यह जो होते हैं कार्बर मोनो ओक्साइड इ यह सब जल रहे होते हैं उसमें नहीं सोना चाहिए होता है ठीक है और लकडी को जलाने से भी जो हमारा वन उन मूलन का भी कारड़ी यह बन रहे यानी वन खतम हो रहे तो यह भी हमारे लिए एक तरह से प्रदूशक हो गया अगला है इनन का अपूड दहन यानि अगर इनन पुईतर से नहीं चलता है तो उसमें carbon monoxide gas उत्पन होती है और यह gas बहुत ही ज़ादा विसाली होती है carbon monoxide ठीक है इसलिए बंद कमरे में कोईले को चलाना खतरनाक होता है अगला है अधिकांश इन दनों के दहन से परियावरण में carbon dioxide gas निकलती है और वायू में carbon dioxide gas की अधिक माता से विश्व उश्रन यानि global warming का कारण या बढ़न रहा है तो अगर यह carbon dioxide अगर gas बढ़ती जाएगे तो पृत्वी का temperature बढ़ता जाएगा और इससे जो हमारे glaciers हैं हेमनत वो पिघलने लाएगे और जिससे समुद्र का जल स्तर बढ़ जाएगा और तटी एच्छे तो बाढ़ ग्रस्ट हो सकते हैं आगे है कोईले और डीजल की दहन में sulfur dioxide gas निकलती है इसको दम घोटू gas कहते हैं याली sulfur dioxide को दम घोटू या संचारक gas और इसके अतरिक petrol engine nitrogen gassy oxide छोड़ते हैं sulfur और nitrogen की oxide वर्षा जल में घुलते हैं और अमल बनाते ऐसी वर्षा को अमल वर्षा कहते हैं हमारे लिए दो question बहुत important है कि दम घोटू gas कौन सी होती है sulfur dioxide और अमली वर्षा क्या होती है तो यह अमली वर्षा जो होती है फसलों और भावनों के मिर्दा के लिए बहुत ही हानिक कारक होती है इसी अमली वर्षा के कार्ड हमारे संग मर्मर जो यहाँ पे तार्स महल है वो पीले पड़ रहे हैं आगे हैं motor वाहनों में इंधन के रूप में diesel और petrol के स्थान पर अब CNG यानि संपेडित प्राक्तिक गैस compressed natural gas को यूज किया जा रहा है क्योंकि जो CNG है वो sulfur और nitrogen के oxido का उत्पादर बहुत ही कम मात्रा में करती है और यह है एक स्वच्छ इन्धन है ठीक है अब हम कुछ important points देख लेते हैं सबसे पहले दाह किसे कहते हैं ठीक है तो जो पदार्थ वायू में जलते हैं वे दाह कहलाते हैं और इनके दहन के लिए oxygen की आवशक्ता होती है और जब यह जलते हैं तो उनमें उश्मा और प्रकास उत्पन होते हैं ज्वलन्ताप क्या है ज्वलन्ताप वह निम्निताप है जिस पर दाहे पदात आग पकड़ लेते हैं और ज्वलन्सिल पदातों का ज्वलन्ताप जो होता है बहुत ही कम होता है जैसे हमने देखा था पैट्रोल, डीजर, क्यारोसिन यह बहुत कम ताप पे ही आग पकड़ लेते हैं ठीक है हमने देखा था आग उत्पन करने के लिए हमें तीन चीजों की आवशकता हो रही थी अगर उनमें से हम एक भी चीजों को हटा दे रहे थे तो जैसे कि इनन वायू और ताप अगर हम वायू को हटा दे और ताप को कम कर दे तो क्या होगा ? आग को हम नियंतित कर सकते हैं आग के नियंतित के लिए चल का प्रयोग होता है जो लकड़ी और कागस के आग होता है उन पर पानी का यूज होता लेकिन चहाँ विद्धुत उपकर्णों और तेल से लगी आग होती है उनके लिए अगरी शामग जो होते हैं वो CO2 गैस ठीक है तो दहन अलग अलग तरका होता है जैसे तीवर दहन, स्वतर दहन और विस्फोर्ट ठीक है जो आला के तीन भीन निचेतर होते हैं सबसे पहले और दिप्त छेतर, दूसरा दिप्त छेतर और एक जोती ही इन छेतर है जैसे हमने पैरेट भी देखा आगे है आदर्श इन्धन सस्ता आसानी से उपलब्ध होने वाला और आसानी से जलने वाला और बहुत ही वहन के योगी होता है और इससे कोई भी खानीकारक पदार्थ निकलते हैं पर ऐसा कोई आदर्स इनन नहीं है इन्धनों की दच्छता और मूले जो होते हैं वह अब फरस पर ही अलग होते हैं उनका उश्मीय मान उनकी दच्छता को प्रदशित करता है कीलो जूल प्रती कीलो ग्राम में वायू में बिना जले कार्बन कड़ जो होते हैं और स्वसन कस्टो को यानि दमा को उत्पन करते हैं इनन के अपूर्ण दहन से विसाली गैस कार्बन मोनो ओक्साइड गैस निकलती है और अगर कार्बन डाय ओक्साइड की मात्ता बढ़ जा तो ग्लोबल वामिंग यानि विश्व उसरण का खत्रा बढ़ जाता है कोईले डीजल और पैच्छोल के दहन से उत्पन सल्फर और नाइट्रोजन के ऑक्साइड अम्बल वर्षा उत्पन करते हैं जो फसलों भावनों और म्रिदा के लिए हानि कारक होते हैं तो इस तरह से हमें इनन का बहुत ही साफधानी पूर्वक प्रयोग करना चाहिए या उप्योग करना चाहिए ठीक है तो हमारा आज का चैप्टर यही तर हमारा वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताएगा और इसे लाइक, शियोर और सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा थैंक यू, हव गुड डे